सो हाय दोस्तों, एक और नया वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं मारुति बलेनो ओल्ड और मारुति बलेनो न्यू दोनों के बीच कंपैरिजन करने वाला हूँ। देखो दोनों ही गाड़ियां अपनी अपनी जगह पर सही है, पुराने वाली अपनी जगह पर सही है और नई वाली अपनी जगह पर सही है। तो पुराने वाले में आपको क्या कुछ अच्छा मिलता था, क्या कुछ खराब मिलता था, और नई वाले में आप लोगों को क्या कुछ अच्छा मिलेगा और क्या कुछ खराब मिलेगा, उसके बारे में पूरा जानकारी आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ओल्ड जो मॉडल है बलेनो की, उसकी बात कर लेते हैं। तो ओल्ड मॉडल बलेनो में आपको दो टाइप के इंजन ऑप्शन देखने को मिलती थी, दोनों ही है 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन, एक है नॉर्मल वाला वीबीटी पेट्रोल और दूसरा है dual jet VVT petrol engine, 82 bhp और 89 bhp और 113 bhp और 113 एनएम टॉर्क। ये था पुरानी वाली बलेनो में जो इंजन है उनकी पावर और टॉर्क फिगर्स। और इसके साथ आप लोगों को मिलता था 5 स्पीड मैनुअल और 5 स्पीड सीवीटी ट्रांसमिशन। इसके अलावा अगर माइनस पॉइंट की बात करें तो पुरानी वाली मॉडल में आप लोगों को बिल्ड क्वालिटी बहुत ही खराब मिलती थी, अच्छा नहीं था। कार चलते चलते ही कार में छोटे मोटे जो पत्थर आकर लगते थे उससे ही कार में डेंट पड़ जाती थी। तो ये एक माइनस पॉइंट है ओल्ड मॉडल की। दूसरी प्लस पॉइंट के बारे में बताता हूँ। तो दूसरी प्लस पॉइंट यह है कि कार आपको बहुत ही अच्छी कीमत में मिल जाती थी, एक कॉम्पिटिटिव प्राइस पॉइंट पे मिल जाती थी। ये भी एक अच्छी पॉइंट है। तो मैंने आप लोगों को दो प्लस पॉइंट और एक नेगेटिव पॉइंट बता दिया है ओल्ड मारुति बलेनो की। अब दूसरी जो माइनस पॉइंट थी वो थी कार में आप लोगों को जो फीचर्स थी वो फीचर्स अप टू डेट नहीं मिलता था। मतलब जो इसका कंपटीशन है, कंपटीशन के मुकाबले में जो ओल्ड बलेनो थी उसमें आप लोगों को फीचर्स बहुत ही कम दिए जाते थे, ऑफर करे जाते थे। तो वो भी एक माइनस पॉइंट है। तो दो माइनस पॉइंट और दो प्लस पॉइंट मैंने आप लोगों को बता दिया है पुरानी मारुति बलेनो की। अब जो नई मारुति बलेनो आने वाली है फेसलिफ्ट अवतार में, उसमें आप लोगों को सबसे पहले माइनस पॉइंट बता देता हूँ। तो माइनस पॉइंट यह है कि आप इस बलेनो में आप लोगों को सिर्फ एक ही इंजन ऑप्शन देखने को मिलेगी, डुअल जेट पेट्रोल इंजन, दूसरी इंजन नहीं मिलेगी। पावर फिगर सेम ही रहेगा, 89 bhp और 113 एनएम टॉर्क। और दूसरी जो माइनस पॉइंट होगी ये नई वाली बलेनो में, वो होगा आपको सीवीटी ट्रांसमिशन नहीं मिलेगी। अभी अभी ब्रोशर लीक हुआ है इसका और उसमें दिखाया गया है इस कार में 5 स्पीड मैनुअल के साथ साथ 5 स्पीड एएमटी ट्रांसमिशन मिलेगी, सीवीटी ट्रांसमिशन नहीं मिलेगी, जो एक डाउनग्रेड है, जो दूसरा माइनस पॉइंट है नई मारुति बलेनो की। अब प्लस पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो प्लस पॉइंट ये होगा, माइलेज में आप लोगों को कोई भी गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। आपको एएमटी में 22.94 kmpl का माइलेज मिलेगा, जबकि मैनुअल में आप लोगों को मिल जाएगा 23 प्लस का माइलेज। तो ये हो गया प्लस पॉइंट। अब दूसरी प्लस पॉइंट की बात करें तो ये जो नया बलेनो अब लॉन्च होने वाला है, इसमें आप लोगों को भरपूर फीचर दिया गया है। सेगमेंट फास्ट फीचर तो इसमें मिलता ही है, तीन सेगमेंट फास्ट फीचर मिल जाता है। एक है हेड अप डिस्प्ले, दूसरा होगा 360 डिग्री कैमरा और तीसरा होने वाला है touch screen infotainment system. ये तीनों ही फीचर सेगमेंट फास्ट होगा प्रीमियम हैचबैक में। इसके अलावा आपको बाकी के जो फीचर देखने को मिलेगा बेस वेरिएंट से ही आप लोगों को प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने को मिल जाएगा, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिल जाएगा। प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको बेशक हेलोजन बेस्ड ही मिलेगा, लेकिन मिलेगा जरूर आप लोगों को, ना ही ऑल्ट्रोस या फिर ना ही आई ट्वेंटी में बेस मॉडल में आप लोगों को प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स देखने को मिलता है, लेकिन बलेनो में देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप लोग सेकंड बेस मॉडल, इसके अलावा अगर आप लोग सेकंड टॉप मॉडल परचेस करते हो तो आप लोगों को पीछे की तरफ रियर एसी वेंट मिल जाएगी, जो बहुत सारे लोगों की डिमांड में थी, तो वो कंपनी ने फुलफिल कर दिया है। अब आप लोगों को सेकंड टॉप मॉडल से ही रियर एसी वेंट मिलना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा आई ट्वेंटी में आप लोगों को देखने को मिलता था वायरलेस एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड सपोर्ट, तो वो भी आप लोगों को नई बलेनो में देखने को मिल जाएगी। वायरलेसली आप अपने फोन को चार्ज भी कर पाओगे। इसके अलावा कनेक्टेड टेक्नोलॉजी भी मिलेगा, जो इसका सेकंड टॉप मॉडल जेटा से मिलना शुरू हो जाएगा। और ये कनेक्टिविटी आप लोगों को ऑल्टोस में भी मिलती है आयरा के नाम से, और आप लोगों को आई ट्वेंटी में भी मिलती है ब्लू लिंक नाम से। अगर प्राइस की बात करें तो प्राइस इसका माइनस पॉइंट होगा, प्राइस इसकी हाइक होगी। करंट जो बलेनो है वो आप लोगों को छह लाख रुपए के अराउंड मिल जाती है एक शोरूम, जबकि ये जो नया बलेनो लॉन्च होगा ये लगभग साढ़े छह लाख से लेकर सात लाख रुपए के बीच बीच लॉन्च हो जाएगी इंडियन मार्केट में। मतलब आपको पैसे ज्यादा चुकाना पड़ेगा। लेकिन जो माइनस पॉइंट थी आपको सीवीटी नहीं मिलेगी, इसीलिए अगर आप लोग बलेनो को सीवीटी मॉडल में परचेस करना चाहते हो तो अभी भी पुराना स्टॉक बचा हुआ होगा डीलरशिप में, तो वो आप जाकर बुक कर सकते हो। आपको बहुत अच्छी खासी डिस्काउंट में भी मिल जाएगा और सीवीटी का मजा भी आप लोग ले पाओगे, क्योंकि ऑल्टोस में भी आपको ऑटोमेटिक नहीं मिलता था, ऑटोमेटिक सिर्फ आप लोगों को आई ट्वेंटी में ही मिलता था और बलेनो में मिलता था। आप, आप लोगों को सिर्फ आई ट्वेंटी में ही ट्रू ऑटोमेटिक देखने को मिलेगा। तो अगर आप लोग ऑटोमेटिक ही परचेस करना चाहते हो बलेनो का तो अभी जाकर शोरूम से पुराना मॉडल उठा लो। तो दोस्तों ये था दोनों ही मॉडल के बीच डिफरेंसेस, कुछ अच्छी पॉइंट भी है और कुछ माइनस पॉइंट भी है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी वीडियोस दोबारा देखने के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे एक और आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज के इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।